नमस्कार मैं हूं कनुप्रिया सत्तन और आप देख नहीं हैं खबर अड़ी आई रुप करते हैं आज की कुछ खास कबो किया है कोरोना संकट के बीच लोगडाउन के तीसरे चरण में आर्थिक पैकेज की घोशना के बाद मधिप्रदेश सरकार के स्वास्त मंत्री नरुप्तम मिश्वा ने इसे रामबान बताया है साथ ही साथ उन्होंने कहा की कौरोना संक्रमन से पूरा विश्व टूण चुका है थक चुका है और हारा पड़ा है ऐसे में वेश्विक नेता नरेंद्र मोदी का उद्बोधन भारत को वेश्विक रूप से वसुदेव कुटुम्ब कम्ब की भावना के साथ विश्व का नेत्रत्व करने की भी रहा दिखा रहा है। भारत को वेश्विक रूप से वसुदेव कुटुम्ब कम्ब की परिवासा को इसीने गड़ा है और भारत हमेशा विश्व बंधत्तों की भावना को सर्व परी मानता है। तो धर्मिक आयविजन में भी धर्म की जय हो अधर्म का नासो प्राणियों में सद्भावना और विश्व का कल्याण। उसमें भी हम विश्व के कल्याण की बात करते हैं। और आज एक लंबे समय बाद एक नेतत्तों भारत का जो विश्व को दिसा दिखा रहा है। करोणा के खिलाप में प्रभावी लडाई के वो मजबूत और ससक्त बनाने के लिए मानी मोदी जी ने जो बीस लाह करोण का पैकेज दिया है। निश्वित रूप से वो आर्थिक रूप से आत्मेद्रवर बनाने में राम मार्द साबित होगा। उमर्य जुले के ग्राम भरेवा के रहने वाले राकेश मिश्टा के पिता की अचानक तवियत खराब होने पर वो अपने पिता को इलाज के लिए बिलासपूर अपोलो हॉस्पिटल ले जा रहे थे। रास्ते में 36 गड़ पुलिस ने दो घंटे से जादा रोक कर उनसे पूछताज जारी की और गैर जिम्मेदाराना रवाया एक्तियार किया। उनकी इस पूछताज के चलते बुजर्ग पिता की रास्ते में ही मौत हो गई। अब इस पूरे गटना क्रम पर 36 गड़ प्रशासन लीपा पोती करने में जुटा हुआ है। इस पूरे चाहिक रवाना हो गए और उपचार के लिए ताकि हमारा समय पर उपचार हो और उपचार कि उनके जीवन को दान मिल सकता था। लेकिन वहां की 36 रड़की जो पुलिस थी तो राजनगर और मनेंदरिगार के बीच के जो सीमा होती है वहां पर रोक दिया और उनके जो परियन थे केसफ राज मिस्रा जी के वो काफी पुलिस प्रसासन सहने भी ने किये कि इनके जान जोकिम में है और हाई रिस्क में चल रह और उनकी मर्तु हो गई अभी आ रहे थे उमरिया से विलादपूर जाने का था उनका इधर से गुजरना चाह रहे थी तो जाने का एलाव था यहां से एलाव हो गया परिपी हो गया उसके बाद अचानक उनका तबियत गड़बर हो गया वाकि ऐसा कोई समस्या नहीं है जल को रूघना संकट के बीच लगे लोगडाउन के तीसरे चेनडं में फिरसे प्रशासनिक अधिकारियोंने कंटेंटमेंट शेतर का दोराकर बंदोबस्त का जाईज आ खराustom को प्ता दे कि लगातार अधिकारियों को कंटेंटमेंट शेतर में आवा जाही कि शिकायत मिल रही थे जिसके चलते अधिकारियों ने इस शेत्र का जायजा लिया कि लॉक्डाउन के बीच किसानों को धीरे धीरे रहत मिल रही है एस डीम ने मंडी अधिकारी कर्मिचानी को आदेश देते हुए कहा कि किसानों की फसल खरीदने की उचित व्यवस्ता कराई जाए और उनको रहत दी जाए साथ ही साथ बताया कि इस दोरान सोशल डिसेंसिंग कि विशेश तोर पर ख्याल रखा जाए जाए आज शामगण मंडी पिछले बंद पड़ी थे तो अभी जिला प्रसास में नहीं लिया कि किसानों के मांग के देखते हुए कुछ गाउं के काउं को भागों में बाटके बारा बारा गाउं बाटके और सभी प्रकार की फसल क बारा गाउं के लोगों के लोग जो भी और सथाए बारा तेरा गाउं एक रेंडम बना दिया है हर गाउं एक सप्ता के अंदर पुरे हमारे मंडी छेत्र कुरे गाउं तो उसमें आ जाएंगे और कम सब्सक्राइब आई तक गरोट विकासकन में कितने मंडिया चालू है आ आज तो हमने गरोट मंडी भी शुरुवात की है आज और कम सब्सक्राइब पच्ची तिस कास्कार आए थे और सामगड़ चार्चा करके परसों के दिन चलेगे और कल भानपूरा की मंडी भी हम सुरुवात करते हैं इसे सब्सक्राइब क्या ध्यान रखने का कहा गया है इ कोरोना संकट के बीच लगे लोगडाउन में सोशल डिस्टेंसिंग अपालन करते हुए एक अनोखी शादी हुई है जानकारी के नसार मनसोर जुले के दलोदा में दुलहन हिना के इत्वास की शादी प्रशासन के आदेशों के अनुरूप ही संपन्द हुई है इस कोरोना क जहां सब दुखी है वहीं खुशी की शेहनाई बजी है इस लिए हमको शादी करने हैं अभी के लिए बसेतना ही बाकी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए जुड़े रही खबर हम्रेट के सांद जनता की बुरंद आवाज घरों में रहें सुच्छ रहें सुच्छ रहें अपने हाथ दोते रहें क्योंकि कोरोना से जंग अभी जारी है